हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Studyforcivilservices के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर फिर से। और कल हम लोगों ने Uttarakhand के एडमिनिस्ट्रेशन और गवर्नमेंट के बारे में थोड़ी बहुत चर्चा की थी, उसको थोड़ा सा और आगे बढ़ा लेते हैं कि अब तक यानी कि 2022 तक जितने बार चुनाव हुए हैं Uttarakhand में वो और कौन-कौन से मुख्यमंत्री बने, इन सब चीज़ों के बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं ताकि हमारा ये वाला पार्ट पूरा हो जाए। और मैं मान के चलता हूँ कि इस डिस्कशन से एक क्वेश्चन कम से कम आपको मिल सकता है, फिर वो चाहे विधानसभाओं से हो और मुख्यमंत्रियों से हो या पंचायती राज व्यवस्था से हो या म्यूनिसिपैलिटी से हो। तो इस एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर को समझ लेते हैं कि ये चीज़ क्या है। ठीक, तो गवर्नमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन जो Uttarakhand की है वो जाहिर सी बात है कि संविधान से बाहर की बात नहीं हो रही है, उसी के अंतर्गत बात की जा रही है। ठीक, तो हमारा जो संविधान है उसका जो पार्ट 6 है उसके अंतर्गत शासन प्रशासन स्थापित होता है Uttarakhand का भी। Uttarakhand राज्य बना 2000 में, नवंबर 2000 में, और जिस तरह से राज्य होते हैं उनका अपना राजकीय चिन्ह होता है, राजकीय पशु होता है, राजकीय वृक्ष होता है। ये सारी छोटी-छोटी इंफॉर्मेशन आप लोगों को पहले से ही पता है, तो मैं उसको यहाँ बताना जरूरी नहीं समझ रहा हूँ। फिर भी आप एक रीडिंग मार सकते हैं, उसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। तो जो नियम कानून संविधान के अंतर्गत स्थापित किए गए हैं उसी के अनुरूप Uttarakhand का भी शासन प्रशासन चल रहा है। तो आर्टिकल 152 से लेकर 237 के बीच में हमारे संविधान में किसके बारे में चर्चा की गई है? राज्यों की चर्चा की गई है। ठीक है, किसकी चर्चा की गई है? स्टेट्स की चर्चा की गई है। तो Uttarakhand भी इसी नियम कानून के अनुसार काम करता है अपना। ठीक, Uttarakhand में अपना गवर्नर हो, Uttarakhand में अपना मुख्यमंत्री हो, Uttarakhand की अपनी सरकार हो, Uttarakhand के अपने सचिव हो, ये सारी जो प्रशासनिक व्यवस्थाएँ है ना, सरकार की व्यवस्थाएँ, लोक सेवा आयोग हो, ये सारी चीजें इसी के अंतर्गत स्थापित की गई हैं, अलग से संविधान नहीं है इसका। ठीक, तो देखते हैं आज के लेक्चर में हम लोग क्या-क्या डिस्कस कर लेते हैं। तो एक शब्द सुना होगा आपने जिसको हम कहते हैं लेजिस्लेचर, यानी कि विधानमंडल। विधानमंडल को आप ठीक ऐसे ही समझिए जैसे कि संसद। तो संसद किस चीज से मिलके बनी है? तीन अंगों से मिलके बनी है, राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा। विधानमंडल भी किसका बना होना चाहिए? तीन अंगों का, राज्यपाल, विधानसभा या और विधान परिषद। लेकिन ये कोई जरूरी नहीं है कि सभी राज्यों की अपनी विधान परिषद भी हो। तो वे राज्य जहां पर सिर्फ विधानसभाएं हैं, जैसा कि Uttarakhand में है, उस व्यवस्था को हम क्या कहते हैं? एक सदनात्मक। तो Uttarakhand किस प्रकार का राज्य है? एक सदनात्मक व्यवस्था यहाँ पे कार्य कर रही है। इंग्लिश में इसको कहते हैं यूनिकैमरल। क्या कहते हैं? यूनिकैमरल। और जहां पर विधान परिषद है, जैसे कि यूपी में है, है ना, यूपी में है, तो वहाँ पर जो बिल पास किया जाएगा वो प्रक्रिया ठीक वैसे ही होगी जैसा कि पार्लियामेंट में होती है। तो इस केस में विधानसभा से कोई बिल पास हो सकता है और अगर राज्यपाल के द्वारा उसमें मुहर लगा दी जाए तो वो राज्य स्तर का कानून बन जाता है। अर्थात विधानसभा यहाँ पर एक कानून बनाने वाली संस्था है, राज्य, ठीक। तो ये सारी चीजें सभी राज्यों पे लागू होंगी, चाहे यूपी हो, चाहे राजस्थान हो, चाहे एमपी हो, चाहे Uttarakhand, ठीक। अब देखिए आर्टिकल 153 का संबंध किस चीज से है? गवर्नर से है। राज्य का अपना राज्यपाल होता है जिसकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। ये सारी बातें आपको पॉलिटी में पढ़ने के लिए मिलती हैं और मैं मान के चल रहा हूँ कि ये सारी बातें आपको पता ही होंगी कि राज्यपाल की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है, राज्यपाल के लिए, सॉरी राष्ट्रपति के द्वारा। और वो एक तरीके से कह सकते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के एजेंट की भूमिका निभा रहे होते हैं। कौन? गवर्नर, ठीक। तो आप जीके के फॉर्म में पढ़ सकते हैं कि राज्य के पहले गवर्नर कौन थे, है ना, surjeetsinghbarnala, बरनाला, अब इस वर्तमान में कौन है। ये सारी बातें आपको व्यवहारिक रूप से पता होनी चाहिए और होंगी भी, कोई बड़ी बात नहीं है इसमें। एक मंत्री परिषद होती है जिसको हम कहते हैं काउंसिल ऑफ मिनिस्टर इंग्लिश में, आर्टिकल 164 में उसका उल्लेख है। इसकी सलाह पर गवर्नर कार्य करेगा, यही संविधान में लिखा गया है। जिसका मुखिया कौन होता है? मुख्यमंत्री यानी कि Chief minister, ठीक। तो ये सारी भूमिका हमको ठीक वैसे ही नजर आ रही है जैसा कि केंद्र में प्रधानमंत्री, उसकी मंत्री परिषद और राष्ट्रपति। तो मोर और less the function of the parliament, that is Lok Sabha, Rajya Sabha और राष्ट्रपति, is similar to that of the state legislatures. Okay, the functions are very much same, लेकिन ये सिर्फ राज्य के अंतर्गत काम करेगा और जो पार्लियामेंट वाला सिस्टम है पूरे देश में लागू होगा। एक होता है सचिवालय, ठीक है, क्योंकि हम जानते हैं कि जो राजनीतिक जो लोग होते हैं, जैसे कि चीफ मिनिस्टर्स हो गए या हमारे मंत्री हो गए, उनको प्रशासन की कई सारी गूढ़ जानकारियाँ नहीं होती हैं। तो इस चीज को समझाने के लिए, इस चीज को एक कह सकते हैं कि मुख्यमंत्री तक इस बात को रखने के लिए एक ऐसा व्यक्ति होना चाहिए जिसको इन सब चीजों के बारे में काफी कह सकते हैं कि काफी दक्ष हो इस चीज में, उस व्यक्ति को नियुक्त किया जाता है। उसको कहा जाता है चीफ सेक्रेटरी यानी कि मुख्य सचिव। और आमतौर पर ऐसा व्यक्ति किसको चुना जाता है? सीनियर आईएएस ऑफिसर को ही चुना जाता है। तो ये समझ लीजिए कि जो ये जो आईएएस ऑफिसर होगा किसी भी राज्य का, चीफ सेक्रेटरी स्टेट, अ, लेवल का, वो राज्य का सबसे बड़ा ऑफिसर होगा और सारी जो प्रशासनिक जो धुरी है उसी के आसपास घूमती होगी, जिसका नाम है क्या? Chief secretary. Okay, तो आप लोग, अ, इस चीज, अ, को आप क्या कर सकते हैं, ढूंढ सकते हैं कि इस समय मुख्य सचिव कौन है, गवर्नर कौन है, है ना, स्वास्थ्य मंत्री किसको बनाया गया है, इस प्रकार की चीजें आप लोग जानिए, ठीक है। इसमें यहाँ से बताने की जरूरत नहीं है, इतना आपको पता होना चाहिए जितना मैं मान के चल रहा हूँ, ठीक है। अब सबसे इंपॉर्टेंट जो पार्ट है आज के लेक्चर का वो है, ये है कि government till now in Uttarakhand सन 2000 से लेकर 2022 तक। Uttarakhand का गठन हुआ 9 नवंबर सन 2000 को, ठीक है, लेकिन उससे पहले हमको ये पता होना चाहिए कि जब Uttarakhand या उत्तरांचल उस समय का उत्तर प्रदेश का हिस्सा था तो उस समय यहाँ से कितने लोग चुन कर जाते थे और लखनऊ की विधानसभा और विधान परिषद में बैठते थे। अर्थात इसका मतलब ये हुआ कि पर्वतीय क्षेत्रों से लखनऊ की विधानसभा और परिषद में कितनी सीटें थी। तो ये हमको पता चलता है कि इससे पहले Interimgovt से पहले Uttarakhand से कुल 31 सदस्य हुआ करते थे, जिसमें से 22 तो बैठते थे विधानसभा में और 9 बैठते थे कहाँ, विधान परिषद में। क्योंकि उत्तर प्रदेश की जो व्यवस्थाएँ हैं वो कैसी है, द्विसदनात्मक है, बायकैमरल है। तो इस तरीके से ये होगा कितने, 31। तो हुआ क्या, जब सन 2000 में राज्य बना उत्तरांचल, तो हमको एक चीज और पता चलती है कि एक व्यक्ति का कार्यकाल पूरा हो गया विधान परिषद में, और इस तरीके से ये संख्या घटकर 31 के बजाय कितनी हो जाती है, 30। इसको मैं क्या कर लूंगा, नाइन माइनस वन यानी कि 8 हो जाती है। तो हम कह सकते हैं कि इस 30 सदस्यों के साथ ही एक अंतरिम सरकार बनाई गई, यानी कि काम चलाऊ सरकार बनाई गई। क्यों? क्योंकि ये लोगों के द्वारा चुनी गई सरकार नहीं थी और कोई उपाय था भी नहीं, ये एक काम चलाऊ सरकार है। जैसे कि 1946 में हुआ था काम चलाऊ सरकार, यानी कि Interimgovt बनी थी। ओके, तो इस तरीके से 30 सदस्यों के साथ सरकार बनाई गई और उस समय मुख्यमंत्री बनते हैं कौन, nityanandswami। nityanandswami 29 अक्टूबर सन 2001 तक मुख्यमंत्री रहे, यानी कि एक साल भी पूरा नहीं कर पाए थे। और उसके बाद कौन बनते हैं, bhagatsinghkoshyari दूसरे अंतरिम मुख्यमंत्री बनते हैं, अक्टूबर 2001 से लेकर मार्च 2002 तक। ये भी अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर पाए होंगे, जाहिर सी बात है। तो इससे पहले कि Uttarakhand में पहली बार विधानसभा के चुनाव हो, उससे पहले दो मुख्यमंत्री उत्तरांचल देख चुका था। अब पहले इलेक्शन कब होता है, सन 2002 में। उस समय narayandutttiwari ठीक ठाक स्थिति में थे और पहले निर्वाचित मुख्यमंत्री कौन बनते हैं Uttarakhand के, N.D Tiwari। N.D Tiwari का कार्यकाल कह सकते हैं कि एक स्टेबल गवर्नमेंट थी। 2007 तक वो मुख्यमंत्री पद पर बने रहे और कुछ जो भी कार्यक्रम किए गए होंगे इस दौरान वो आज भी हमको दिखाई देते हैं, जैसे कि सिडकुल की स्थापना इस दौरान हुई थी। सिडकुल, जिसके बारे में हम देखेंगे कि कई सारी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स कह सकते हैं कि Uttarakhand में आकर स्टैब्लिश हुई और लोगों को रोजगार के अवसर प्रदान किए गए। तो पहली सरकार कांग्रेस सरकार की थी, क्योंकि N.D Tiwari का संबंध किससे था, कांग्रेस से था। दूसरी बार इलेक्शन होते हैं सन 2007 में, 5 साल की गवर्नमेंट होती है, आपको पता ही है, और कब तक रहती है, 2000 तक। लेकिन ये बीजेपी की सरकार थी सेकंड वाले टर्म में, और हम देखते हैं कि हमें दो मुख्यमंत्री देखने को मिलते हैं और एक मुख्यमंत्री तो दो बार बन गया था इसी दौरान में। तो 2007 में मुख्यमंत्री बनते हैं बीजेपी के भुवन चंद्र खंडूरी। कौन बनते हैं? भुवन चंद्र खंडूरी। इसके बाद इन्होंने इस्तीफा दे दिया कुछ समय के बाद। फिर दो साल के लिए कौन बनते हैं? रमेश पोखरियाल। दोनों ही गढ़वाल रीजन के। रमेश पोखरियाल भी दो साल रहे और फिर से बन जाते हैं कौन? भुवन चंद्र खंडूरी। यानी कि हमने देखा कि अब तक, यानी कि 2012 तक उत्तरांचल में, यानी कि Uttarakhand में एक, दो, तीन, चार, पाँच मुख्यमंत्री बन चुके थे वही 2012 तक, ठीक। फिर आता है 2012 का। 2012 में फिर चुनाव हुए, टाइम पीरियड कब तक? 2017 तक। इस बार फिर से कांग्रेस की गवर्नमेंट आती है, तो ऐसा लगने लगा था लोगों को कि ये एक परंपरा बन चुकी है, एक बार कांग्रेस, एक बार बीजेपी, एक बार कांग्रेस, एक बार बीजेपी, ठीक है। तो ये परंपरा होते हुए भी देखी हमने। इस बार फिर से आ जाती है कौन? कांग्रेस सत्ता में आती है। Uttarakhand में तो सत्ता में कौन आ जाती है? कांग्रेस। मुख्यमंत्री बनते हैं विजय बहुगुणा। कौन बनते हैं? विजय बहुगुणा। लेकिन इन्होंने इस्तीफा दिया। कौन बने? हरीश रावत। भली भांति परिचित होंगे आप हरीश रावत के नाम से। ये कुछ समय तक मुख्यमंत्री रहे, लेकिन हम देखते हैं कि इस कार्यकाल के दौरान Uttarakhand में पहली बार क्या लगता है? राष्ट्रपति शासन। पहली बार क्या लगता है? राष्ट्रपति शासन। चलो मैं इसको यहां लिखता हूं। Uttarakhand में पहली बार प्रेसिडेंट रूल अर्थात राष्ट्रपति शासन लगा, और ये चलता है 27 मार्च से लेकर लगभग 11 मई तक। First time Uttarakhand face president rule. Floor test हुआ, हरीश रावत फिर से क्या बन गए? मुख्यमंत्री बन गए, ठीक। और हरीश रावत ने अपना कार्यकाल पूरा किया किसी तरीके से। फिर 2017 में चुनाव होते हैं और 2022 तक सरकार बनी रहती है बीजेपी की। मजबूत सरकार है, काफी ज्यादा इनके पास एमएलएज हैं, लेकिन इसके बावजूद भी हमने तीन मुख्यमंत्रियों को देखा। तो ये एक तरीके से कह सकते हैं कि Uttarakhand की जो अनस्टेबिलिटी है गवर्नमेंट की, उसकी वजह से Uttarakhand को खामियाजा भी भुगतना पड़ा है। देखिए, इस दौरान हमको एक अनजाना चेहरा नजर आया पहली बार, Trivendra Singh Rawat. Trivendra Singh Rawat became the chief minister first time. लोग हैरान हो गए होंगे। चार साल तक शासन करते हैं 2021 तक, और अचानक इस्तीफा दे दिया इन्होंने और बनते हैं तीरथ सिंह रावत।
कमाल की बात है, इन्होंने भी इस्तीफा दे दिया और बनते हैं कौन? पुष्कर सिंह धामी। कितने बनते हैं? कौन बनते हैं? Sorry, Pushkar Singh Dhami. Damage control ऐसा माना जाता है कि एक्सीडेंटली ये क्या बन जाते हैं? मुख्यमंत्री। और इनके अगुवाई में Uttarakhand में 2022 में चुनाव होते हैं फिर से, लेकिन पुष्कर सिंह धामी अपनी सीट हार जाते हैं। बड़े मजे की बात है, 2022 में पुष्कर सिंह धामी अपनी सीट हार गए, लेकिन बीजेपी जीत गई। ठीक उसी तरीके से जैसे ममता बनर्जी हार गई लेकिन तृणमूल कांग्रेस जीत गई, कहाँ? बंगाल में। लेकिन हमारे संविधान में एक कुछ अनोखी व्यवस्थाएं भी हैं कि हारा हुआ व्यक्ति भी क्या है, मुख्यमंत्री बन सकता है। मुख्यमंत्री क्या, प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री तक बन सकता है। हाँ, लेकिन छह महीने के बाद उसको सदस्यता लेनी होगी। तो ये जो इतना ढिल्लमूल रवैया है ना, रवैया से मेरा मतलब ये है कि जो ढिल्लमूल व्यवस्था है, इससे राजनीति में कई प्रकार के अवसर क्रिएट हो जाते हैं और इसका लाभ कई लोग लेते हुए दिखाई देते हैं। बात कांग्रेस और बीजेपी की नहीं है, कोई भी व्यक्ति को ये सुविधा मौजूद है। हारने के बावजूद भी क्या है, वो मंत्री बन सकता है, मुख्यमंत्री बन सकता है और केंद्र में प्रधानमंत्री बन सकता है, हारने के बावजूद, बावजूद भी ऐसा हुआ है। तो फिलहाल अब आज की डेट में Uttarakhand में बीजेपी की एक मजबूत सरकार है, 2027 तक रहेगी और इस समय पुष्कर सिंह धामी मुख्यमंत्री हैं Uttarakhand के, और इनकी अगुवाई में देख सकते हैं कि हम Uttarakhand में लोकसभा इलेक्शंस की जो तैयारियां हैं जोर शोर से चली हुई हैं। कई जगह प्रचार प्रसार हो रहा है जिसमें मुख्यमंत्री बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे हैं। पांचों सीटें आएंगी ऐसा दावा कर रहे हैं मुख्यमंत्री। तो ये तो रहा Uttarakhand में कब कब कौन कौन सी गवर्नमेंट बनी और कौन कौन से मुख्यमंत्री बने। तो क्या यहाँ से हमारे डिस्कशन से कोई क्वेश्चन आ सकता है? आ सकता है। प्रेसिडेंट रूल से आ सकता है, कब लगा था, कितने दिन के लिए लगा था, इस प्रकार से सीटें आ सकती, इस प्रकार से क्वेश्चन आ सकता है, सीटें सॉरी क्वेश्चन आ सकता है। और क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है कि विधानसभा में वर्तमान में कितनी सीटें हैं, सत्तर, ये क्वेश्चन आ जाते हैं एग्जाम में। पंद्रह इसमें से रिजर्व हैं, ठीक है, ये अक्सर रिपीट होने वाले क्वेश्चन में से हैं, जिसमें से तेरह है एससी का और दो है एसटी का। ये क्वेश्चन तो न मालूम कितनी बार रिपीट हुआ है भाई कि एसटी की सीटें कहाँ से रिजर्व हैं, चकराता और नारंगमत्ता, कितनी बार रिपीट होते हुए देख चुका हूं मैं ये क्वेश्चन Uttarakhand के कई सारे पेपर्स में। चकराता, नानकमत्ता, है ना, ये सारी सीटें यहाँ से रिजर्व है किसके लिए, एसटी के लिए। तो ये क्वेश्चन आ जाता है। इसी प्रकार से Uttarakhand में लोकसभा की कितनी सीटें हैं, पांच सीटें हैं।
और लोकसभा का ही चुनाव चल रहा है। तो मैं चाहूँगा स्टूडेंट से कि आजकल थोड़ा न्यूज़पेपर पढ़ लिया करें, जिसको इसके बारे में बिल्कुल भी जानकारी नहीं है तो थोड़ा बहुत अगर वो इंटरेस्ट क्रिएट करता है इलेक्शंस के बारे में तो यकीन मानिए उसको काफ़ी जानकारियाँ मिलनी शुरू हो जाएंगी, तो न्यूज़पेपर पढ़ सकता है। ठीक है, तो लोकसभा की कितनी सीटें हैं Uttarakhand में? पाँच। अब इसी पे सारा खेल चल रहा है आजकल और चुनाव प्रचार जोरों पे है। जो जो प्रत्याशी हैं चुनाव प्रचार कर रहे हैं, लोगों से मेल मिलाप कर रहे हैं। BJP बुराई कर रही है कांग्रेस की, कांग्रेस की कांग्रेस बुराई कर रही है BJP की कि भैया उन्होंने कुछ नहीं किया। ये सब चीज़ें चलती रहती हैं, ये राजनीति है। तो ये चीज़ हो गई एक तो। ओके, इसके बाद हमें क्या पढ़ना चाहिए? हमें एक चीज़ और पता चलती है जिसको हम कहते हैं लोकल गवर्नमेंट। क्या कहते हैं? लोकल गवर्नमेंट, यानी कि स्थानीय स्वशासन। उसमें दो चीज़ें पता चलेंगी आपको। एक तो पता चलेगा पंचायत के बारे में, एक बात पता चलेगी आपको म्यूनिसिपैलिटीज के बारे में, यानी कि नगर निकाय। पंचायती राज व्यवस्था आपको पता ही है कि इसका कितना महत्व है हमारे संविधान में, कि किस प्रकार से ये कितनी देर में, आज़ादी के कितने सालों बाद ये एक संस्था के रूप में स्थापित हुई और इसको संवैधानिक दर्जा दिया गया उन्नीस सौ तिरानवे में, तिहत्तर में संविधान संशोधन के द्वारा। तो इस प्रकार से पंचायत एक बहुत ही इंपॉर्टेंट संस्था है जो ग्रास रूट लेवल पर काम करती है। ओके, ये फॉल होती है पार्ट नाइन में, शेड्यूल इलेवन में, आर्टिकल, देखिए आर्टिकल बड़े इंपॉर्टेंट है इसमें जानना, आर्टिकल 243 से लेकर 243 ओ तक ये सब जोड़े गए तिहत्तर में संविधान संशोधन के द्वारा, और पंचायती राज सिस्टम को 29 विषय मिल गए कि वो उस पर कानून बना सकता है। इस पर डिटेल में हम अलग से समझेंगे कि पंचायती राज व्यवस्थाओं का विकास कैसे हुआ और किस प्रकार से त्रिस्तरीय संस्थाएं काम कर रही हैं, और Uttarakhand में भी थ्री टायर सिस्टम ही काम कर रहा है। किसका? पंचायती राज सिस्टम का, है ना, जिला पंचायत, क्षेत्र पंचायत और ग्राम पंचायत। इसमें एक चीज जाननी जरूरी है जो यहाँ से क्वेश्चन रिपीट हुआ है अक्सर, पचास परसेंट रिजर्वेशन है महिलाओं को जो 2008 में दिया गया था। ये क्वेश्चन आया था एग्जाम में, आता रहता है कई बार, फिर आ सकता है कि मुख्यमंत्री कौन था इस समय, भुवन चंद्र खंडूरी। ये एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है कि 50% percent reservation for women was provided by which government, in which year, in which organisation, नाम इसका पंचायत। तो 243 से लेकर 243 ओ के बीच में जितने भी आर्टिकल्स हैं उन सबका संबंध किससे है? पंचायत से। ये आप पढ़ेंगे पॉलिटी में विस्तार से। इसी प्रकार से म्यूनिसिपैलिटीज यानी कि नगर निकाय हैं, इसमें दो चीज समझ सकते हैं आप, नगर निगम और नगर पालिका। हल्द्वानी शहर जो है जिस समय मैं यहाँ पर हूँ, ये नगर निगम है। बहुत पुराना नगर निगम नहीं है, लेकिन कुछ सालों पहले बना था।
तो आपको ये पता लगाना है कि Uttarakhand में कितने नगर निगम है। ये क्वेश्चन आजकल जोरों में आ जा रहा है एग्जाम में क्वेश्चन कई बार कि किस क्षेत्र को या किस नगर को नगर निगम बनाने की तैयारी की जा रही है, इस प्रकार से क्वेश्चन आ सकते हैं। तो म्यूनिसिपैलिटी हो या पंचायती राज सिस्टम हो, इन दोनों को, ये दोनों एक दूसरे के पूरक समझ लीजिए। और इसमें आ जोड़ा गया पार्ट नाइन ए, ठीक है, और इसमें आ जाता है आर्टिकल 243 ओ के बाद क्या आता है पी, और कहाँ तक पहुँचेंगे हम 243 जेड जी तक। 243 से 243 पी से लेकर 243 जेड जी तक आर्टिकल्स किसके बारे में है, म्यूनिसिपैलिटीज के बारे में। काफी सिमिलैरिटीज हैं दोनों में। 18 विषय इसमें दिए गए। It having only 18 subjects, 18 subjects. तो ये दोनों क्या है, स्टेट के एग्जाम्पल हैं, दोनों क्या कर सकते हैं, लॉ बना सकते हैं। और Uttarakhand में क्या, यूपी, सब जगह जहां जहां पर ये व्यवस्थाएं होंगी सभी जगह इसके अनुसार काम चल रहा होगा। ठीक है, तो बने रहिए studyforcivilservices के साथ। ये सारी कुछ मूलभूत जानकारियां थी जो मैं समझता हूँ कि आपको पता होनी चाहिए। ये लेक्चर वैसे उतना इंपॉर्टेंट नहीं है आज का, लेकिन फिर भी हमको प्रशासनिक समझ भी होनी चाहिए किसी राज्य विशेष के बारे में, जिस एग्जाम, जहां पर जिस एग्जाम की तैयारी की जा रही है, पीसीएस की और लोअर पीसीएस की या समीक्षा अधिकारी की। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.